मन की तरंग मार लो, बस हो गया भजन। हमारे जीवन में जो दुख है, जो पीड़ा है, जो अशांति है, वह हमारे मन के नाते हैं। मन अस्त व्यस्त है, इसलिए जीवन में दुख है। और यह दुख आज से नहीं, कई जन्मों से या कहें अनादिकाल से यह धारा, दुखों की यह धारा चली आ रही है। क्यों? क्योंकि मन विकारी बना हुआ है, मन दूषित है। अगर यही मन को हम सवार लिए होते, सजा लिए होते, प्रेम से भर लिए होते, निर्मल कर लिए होते, तो बंधुओं, हमारी जो शिकायत है कि मेरे जीवन में जो मेरे जीवन में दुख है, मेरा जीवन अशांतमय बना हुआ है, हम यह शिकायत न करते। लेकिन हम सब कुछ सवारे सजाएं, साफ किया, लेकिन मन को साफ ना किया, मन को निर्मल ना बनाया। और जब तक हम मन को निर्मल नहीं बनाएंगे बंधुओं, हम कितनी ही उपासना पद्धतियों को अपने जीवन में लागू कर लें, हम कितना ही ध्यान साधना सत्संग करें, अगर मन निर्मल नहीं है, मन को हम पवित्र नहीं किए, तो फिर दुख की जो धारा जन्मों जन्मों से चली आ रही है वह नहीं मिटेगी। तो अगर हमें सुख चाहिए, शांति चाहिए, तो मन को निर्मल बनाएं। मन निर्मल बनता है जब हम संतों के पास आते हैं, गुरुजनों के पास आते हैं और उनके बताए हुए ज्ञान के अनुसार जीवन को धारण करते हैं। केवल सुन लेने से जीवन नहीं बदलता। हम थोड़ा सुने, लेकिन जो ज्ञान की बातें हैं उसको हम जीवन में आचरण करें, जीवन में लागू करें, उन सब बातों के अनुसार जीवन को ढालें, तभी जीवन निखरता है, तभी जीवन में प्रेम आता है। और जिस व्यक्ति के जीवन में प्रेम आ गया उसका तो जीवन धन्य है। वही तो परमानंद में जी रहा है, वही तो असली भ-, असली भजन का हकदार है।
जो फूल लेकर बंदगी करती हैं तो कार्यक्रम समापन हो, सत्संग समाप्त हो, उसके बाद आकर के संतों गुरुजनों की बंदगी कर लेंगे। अभी आकर के सत्संग में बैठें और श्रवण करें, अंतिम में आ जाएं, और क्योंकि व्यवधान होता है बीच बीच में, इसलिए अब आते जाएं और बैठते जाएं, सत्संग सुने।
तो मैं कह रहा था, हमारे जीवन में जो दुख है, जो पीड़ा है, मन के नाते हैं। मन में तरह तरह के विचार, गलत भावनाएं उठती रहती है। इसको हम हटा दें, इसको मिटा दें, और यह तब होगा जब हम संतों के पास आएं, संत गुरुजनों से आएं। जब हम संतों के पास आते हैं, सज संत गुरुजनों के पास आते हैं, तो उनके जो सद्गुण हैं, उनके जो ज्ञान अमृतमय विचार हैं, वे उन दुष्ट भावनाओं को, गलत भावनाओं को मिटाते हैं। हमारे अंदर सद्गुणों का प्रवेश होता है और जहाँ सद्गुणों का प्रवेश होता है वहाँ से कलुषित भावनाएं, कलुषित विचार हटते चले जाते हैं। तो मैंने अपनी बात शुरू की थी कि दुख मन के नाते जीवन में दुख है, अशांति है, पीड़ा है। बंधुओं, अगर हमें दुखों से पार जाना है तो मन को संवार लें, सजा लें, तभी जीवन सार्थक होगा। अगर मन को ना संवारे, ना सजाए, तो फिर हमारा जन्म लेना, मनुष्य का देह मिलना व्यर्थ हो जाएगा। पूज्यवर गुरुदेव जी बारंबार कहा करते थे कि जिसने अपने आप को जीत लिया वही विश्व विजेता हो गया। विश्व विजेता वह नहीं जो दुनिया को जीते, दुनिया का सम्राट बने। जो अपने मन इंद्रियों को जीत लिया, अपने मन को जीत लिया, वही सम्राट है। आ, लेकिन आज हम देखें तो हमारी पीढ़ी, यह कहें हम खुद कैसे कैसी कैसे कैसे विचारों को सुनते हैं, कैसे कैसे दृश्यों को देखते हैं, जिससे मन उत्तेजित होता है, मन कलुषित बनता है। अगर हमारा देखना, सुनना, भोगना ठीक नहीं है तो हम शांति को कैसे पाएंगे? क्योंकि हमारा देखना, सुनना, भोगना ही संस्कारों संस्कार है और इसी का मन है। हम जो देखते, सुनते, भोगते हैं, इन्हीं का समुच्चय संस्कार है और यही मन है। तो हमारी पीढ़ी आज उन दृश्यों को देखती है जिससे मन उत्तेजित हो, मन विकारी बने। ऐसे गीतों को, ऐसे शब्दों को सुनते हैं जिससे मन चंचल बने, उत्तेजित हो। और ऐसे बच्चे कहते हैं कि मेरे जीवन शांतमय हो, मेरे जीवन में प्रेम घटित हो। बंधु, यह कैसे हो सकता है? हमारा देखना बढ़िया हो जाए, हमारी इंद्रियों से हर काम पवित्रमय होने लग जाए तो जीवन सार्थक हो जाए। हम हर पल देखें कि मेरे मन में कैसे विचार, कैसी भावनाएं उठती हैं। जब हम खुद को निरीक्षण करने लगते हैं तभी दुखों का अंत होता है। लेकिन अनजाने में हम आज तक ऐसा जीवन जीते आ रहे हैं जिससे हमें दुख ही मिला हुआ है। एक व्यक्ति था, वह कभी चिड़ियाघर नहीं देखा था।
एक दिन वह चिड़ियाघर देखने के लिए गया तो वहाँ के अधिकारियों ने कहा, तुम चिड़ियाघर के अंदर तभी जा सकोगे जब हमारे बनाए हुए इस विशेष सूट को पहनोगे, क्योंकि इस सूट को पहने बिना तुम्हें जू का आनंद नहीं मिलेगा, तुम्हें वहाँ के पशु पक्षी, वहाँ के नज़ारे नहीं देखेंगे। तो उस व्यक्ति ने कहा, मैं जू कभी देखा नहीं और जू का आनंद लेने के लिए ही यहाँ आया हूँ, तो ज़रूर मैं आपके बनाए हुए इस विशेष सूट को, विशेष यंत्र को पहनूंगा। अधिकारियों ने उस विशेष यंत्र को उस व्यक्ति को पहनाया और वह अंदर प्रवेश किया। उस यंत्र में, उस विशेष सूट में अनेकों प्रकार की रंग बिरंगे बटनें लगी हुई थी और उन बटनों की यह विशेषता थी, खासियत थी कि जाने अनजाने में जो बटन दबती उससे एक आवाज़ निकलती और उस आवाज़ का जो रसिक जानवर हो जानवर होता, पशु होता, वह उसे दिखने लगता, वह उसके समीप आने लगता। तो जैसे ही उस यंत्र को पहनकर वह जू के अंदर प्रवेश किया तो बटनें उससे दबने लगी। पहली बटन दबी तो हंस पक्षी नजर आने लगे, उसके समीप आने लगे, अद्भुत दृश्यों का वह आनंद लेने लगा। दूसरी बटन दबी तो गिद्ध, कौवे, उल्लू नजर आने लगे। तीसरी बटन दबी तो गधे आदि पशु जानवर उसे दिखने लगे और उसके नज़दीक आने लगे। तो वह घूमता रहा, घूमता रहा और जाने अनजाने में उससे बटने दबती रही और वह जू का आनंद इसी तरह लेता रहा। जू देखा और वापस आकर उस विशेष सूट को अधिकारियों को सौंपा और अपने घर चलाया। बंधुओं, यह कहानी है। कहानी किसी बात को समझाने का एक माध्यम है, एक रूपक है। यह पूरा संसार एक चिड़ियाघर है। हमारा शरीर ही यह विशेष यंत्र है और इस विशेष यंत्र में यह आदमी आत्मा है। हम देखें कि आज से या कहें जब से हमारा जन्म हुआ है, जाने अनजाने में हम क्या पैदा करते रहे, कौन सी बटन दबाते रहे। क्या हम प्रेम की बटन दबाएं, क्या हम करुणा की बटन दबाते आ रहे हैं या क्रोध नफरत की बटन दबाते आ रहे हैं। और बंधुओं, जब हम अपने मन में देखेंगे, गहराई से देखेंगे, समझेंगे, तो हमें यही पता चलेगा कि आज तक मैं उन्हीं बटनों को, उन्हीं विचारों को पैदा करता रहा, उन्हीं विचारों को उद्घाटित करता रहा, जिससे मेरा जीवन अशांतमय बने, दुखमय बने। तो बंधुओं, अगर हमें दुखों से पार जाना है तो मन को समझें कि मन है क्या।
जब तक हम मन को समझेंगे नहीं, हमारा दुख मिटेगा नहीं। और जैसे मैंने संक्षेप में कह दिया कि जो हम देखते सुनते भोगते हैं उन्हीं का संस्कार मन है। तो हमारा देखना सुनना अच्छा हो जाए तो फिर हम शिकायत नहीं करेंगे कि पड़ोसी के नाते मेरे जीवन में दुख है, अमुक के नाते मेरा जीवन दुखमय बना हुआ है। हम कभी अपने को देखे नहीं, कभी अपने मन को समझे ही नहीं, इसलिए हम सीधा पड़ोसी पर उंगली उठा देते हैं कि दूसरे के नाते दुख है, पड़ोसी के नाते दुख है। लेकिन जो व्यक्ति अपने को समझ गया, अपने मनोभाव को समझ गया, अपने मन को देख लिया, ऐसा व्यक्ति दूसरों पर उंगली नहीं उठाता। वह तो यही समझता है कि मेरे जीवन में जो दुख है, जो पीड़ा है, जो अशांति है, या मेरे जीवन में सुख है, प्रेम है, करुणा है, तो उसका जिम्मेदार मैं स्वयं हूँ। एक घटना ख्याल आ गई। भगवान बुद्ध के एक शिष्य हुए हैं पूर्ण कश्यप। शायद वे पूर्णता को प्राप्त भी हो चुके हों और उनका नाम भी पूर्ण था। तो एक दिन भगवान बुद्ध ने कहा, पूर्ण, तू सचमुच अब पूर्ण हो चुका है, निर्वाण को उपलब्ध हो चुका है, अब तुझे मेरे साथ घूमने की आवश्यकता नहीं है। मैंने तुझे जो ज्ञान के हीरे जवाहरात मोती दिए हैं, अब तू अकेले भ्रमण कर और उसे लोगों में बांट। तो पूर्ण ने कहा, आप इशारा कर दे कि किधर जाऊं। तो भगवान बुद्ध ने कहा, तू खुद ही सक्षम है, तू खुद ही सामर्थ्यवान है, खुद ही निर्णय कर ले कि किधर जाना है। इतनी बात सुनकर सुनते ही पूर्ण ने कहा, भगवान जाऊंगा, बिहार में सूखा नाम की एक जगह है, वहां जाऊंगा। इतनी बात सुनते ही भगवान बुद्ध ने कहा, पूर्ण, तू खतरा मोल ले रहा है, क्योंकि जहां जाने की तू बात कर रहा है वहां के लोग बड़े राष्ट्रीय प्रवृत्ति के हैं, बड़े जंगली हैं, पशु हैं। वे साधु संतों को सताने में रस लेते हैं, आनंद मानते हैं। भगवान बुद्ध का जीवन काल यूपी बिहार ही रहा। जीवन भर उसी में वे भ्रमण करते रहे, उपदेश करते रहे। वे दो राज्यों में ही अपना पूरा जीवन, समस्त जीवन बिता दिए। और उस जमाने में शायद कोई ऐसी जगह रही हो जहाँ की भगवान बुद्ध चर्चा कर रहे हैं, पूर्ण कह रहे हैं। आज तो वह जगह पता नहीं चलती। और पूरे भारत में देखें तो बिहार के लोग बहुत ही श्रद्धावान, हर जगह के लोग श्रद्धावान होते हैं, भक्तिमय लोग होते हैं, लेकिन बिहार में कुछ ज़्यादा ही विरह भक्ति है। करुणा प्रधान की वहाँ के लोग संतों के प्रति अधिक लगाव रखते हैं। तो भगवान बुद्ध ने कहा तू खतरा मोल ले रहा है, वहाँ के लोग साधु संतों को सताने में आनंद मानते हैं, वे पूरे जंगली हैं।
तो पूर्ण ने कहा, इसलिए तो जाना चाहता हूँ, कब तक वे पशुओं की तरह जीवन जिएंगे, कब तक वे जंगली बने रहेंगे, किसी न किसी को तो जाना ही होगा। तो भगवान बुद्ध ने कहा, ठीक है तू जा, लेकिन जाने से पहले मेरे कुछ प्रश्न हैं, उसका उत्तर देते जा। पहला प्रश्न कि जब तू वहां जाएगा और वे तुझे गाली देंगे तो उस वक्त तेरे मन में उनके लिए क्या भाव उठेगा? तो पूर्ण ने कहा, मेरे मन में यही भाव उठेगा कि कितने अच्छे लोग हैं, केवल गाली देते हैं, मारते नहीं। मार भी सकते हैं लेकिन केवल मारते हैं, गाली देते हैं। तो भगवान बुद्ध ने कहा, अगला प्रश्न किया, कौन जाने वे तुझे मारने ही लगे तो उस वक्त तेरे मन में उनके लिए क्या भाव उठेगा? तो पूर्ण ने कहा, मेरे मन में यही भाव उठेगा कि कितने अच्छे लोग हैं, मारते हैं, मार ही नहीं डाल सकते, जान से भी मार सकते हैं। तो भगवान बुद्ध ने कहा, अंतिम प्रश्न, कौन जाने वे तुझे जान से ही मार दें तो मरते वक्त तेरे मन में उन सब के लिए क्या भाव उठेगा? तो पूर्ण ने कहा, मेरे मन में यही भाव उठेगा कि कितने अच्छे लोग हैं, कितने प्यारे लोग हैं, मुझे इस दुख भरी दुनिया से जल्दी छुट्टी दिला रहे हैं, मैं आनंदित होकर इस संसार से विदा हो रहा हूँ। भगवान बुद्ध ने कहा, अब तू जा, अब तुझे कोई गाली नहीं दे सकता, अब तुझे कोई मार नहीं सकता, अब तुझे कोई मार डाल नहीं सकता। ऐसा नहीं कि वहां तू जाएगा तो वे तुझे गाली नहीं देंगे, गाली देंगे, मारेंगे भी, हो सकता है जान से भी मार दें, लेकिन अब तू मरेगा नहीं। भगवान बुद्ध ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा नहीं कि शरीर से मर गए तो हमेशा के लिए मर गए, नहीं, शरीर का मरना अलग है, लेकिन यहाँ की जो भगवान बुद्ध बात कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, वह अलग है। क्योंकि पूर्ण अपने को समझ गए हैं कि सुख दुख का कारण मेरा मन है, मुझे कोई ना सुख दे सकता है ना कोई दुख दे सकता है, मेरा मन ही सुख दुख का कारण है। और इसलिए भगवान बुद्ध कहते हैं कि तू अब अमर हो गया, तू मरेगा नहीं। क्यों? क्योंकि पूर्ण अपने को जान गए हैं कि मेरे मन के नाते ही मैं अशांत होता हूँ, दुखमय होता हूँ। तो जो व्यक्ति अपने मन को समझ गया उसका दुख मिट गया। तो मैंने अपनी बात शुरू की थी पूज्य साहब के भजन के कि मन की तरंग मार लो, बस हो गया भजन। बंधु, हमारे मन में जो नाना प्रकार की तरंगे विचारों विचारे उठते रहते हैं, गलत भावनाएं उठती रहती हैं, इसको हम जीतें, इसको समाप्त करें, तभी जीवन में शांति आएगी। शांति, प्रेम, परमात्मा, ये सब पाने की वस्तु है ही नहीं। लोग परमात्मा को पाने की बात कहते हैं, चर्चा करते हैं, लेकिन बंधु, परमात्मा, प्रेम, शांति पाना ही जो शब्द आता है यह व्यर्थ है। पाना कुछ है ही नहीं, यह हमारे अंदर मौजूद है। बशर्ते हम अपने मन को जीतें। मन को जीतने का मतलब है मन में जो गलत भावनाएं, जो गलत वासनाएं मौजूद है उसको हटा दें। फिर जो शांति परमात्मा की हम तलाश हमेशा से करते आ रहे हैं, वह हमें नजर आने लगेगा। कुछ बातें मैंने आप सबके बीच कही और ज़्यादा न कहते हुए मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
की जय।